अस्सलाम वालेकुम my dear student, how are you? कैसे हो आप सब लोग बेटा? Hope you all are fine. Today our subject is G K, chapter number five, My Neighbourhood. तो बेटा ये जो G.K है ये हमारे सेमेस्टर टू में चेरी जो है हमारी सेमेस्टर टू की, उसी के अंदर पेज नंबर 198 है। देखो यहाँ पे मैंने बताया है बेटा। तो चलो हम लोग के चार चैप्टर है जो फिनिश हो चुके हैं। आज हम लोग चैप्टर नंबर फाइव देखेंगे, My Neighbourhood. तो My Neighbourhood किसे कहते हैं? नेबरहुड बेटा हम लोग ने ईवीएस में पढ़ा था सेम, सेम वन में, राइट? जो हमारे स्कूल के जो आजू बाजू, हमारे सॉरी हमारे घर के आसपास का जो एरिया होता है, वहाँ जो रहते हैं, वहाँ जो चीज़ें होती है, उसे हमारे नेबरहुड कहते हैं, राइट? चलो warm up. The place around our home make up our neighbourhood. जैसे मैंने अभी आपको समझाया कि हमारे घर के आजू बाजू का जो एरिया होता है उस वो क्या होता है, हमारा नेबरहुड होता है। The people who live near our home are our neighbours. कि जो हमारे घर के आसपास जो लोग रहते हैं वो लोगों को क्या कहते हैं, नेबर्स कहते हैं। ओके, और जो, जो प्लेसेस होती है, जो प्लेसेस होती है उसे नेबरहुड, और जो लोग रहते हैं, जो पीपल रहते हैं उसे नेबर्स कहते हैं। ये डिफरेंस आपको समझ में आना चाहिए कि लोगों होते हैं, जो पीपल होते हैं उनके नेबर्स, और जो आजू बाजू रह, जो प्लेसेस होते हैं उसे नेबरहुड। चलो आइडेंटिफाई these places, हमें यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है पिक्चर्स को देखकर। यहाँ पे हेल्प डेस्क एज यूजुअल जैसे हमें हर बार दिया जाता है, यहाँ पे भी दिया गया है। चलो फर्स्ट पिक्चर किसका है बेटा, गैस करो यहाँ पे। तो है वो हॉस्पिटल, राइट, हॉस्पिटल। सेकेंड है स्कूल। स्कूल की याद आती है आपको? यस आती होगी, बराबर। चलो अब थर्ड वन है, कौन है? देखो यहाँ पे मिठाई और सब कुछ है, ब्रेड है, जलेबी है, तो ये क्या होगा? बेकरी। ओके चलो यहाँ पे देखो बच्चे खेल रहे हैं, तुम लोग खेलने कहाँ जाते हो? पार्क में जाते हो, तो ये क्या हुआ? पार्क। ओके चलो अब यहाँ पे है ये पुलिस खड़ा हुआ है, उसके पीछे क्या है? वो अगर पुलिस है तो उनके पीछे पुलिस स्टेशन होगा, राइट।
Police station. अब देखो यहाँ पे है, हम लोग जाते हैं डीमार्ट, बिग बाज़ार, ये सारी चीज़ें हम लोग जहाँ खरीदने जाते हैं, उसे क्या बोलते हैं? सुपर मार्केट, जहाँ पे हमें सारी चीज़ें एक ही साथ मिल जाती है, तो इसे कहते हैं सुपर मार्केट। अब देखो यहाँ पे एक लेडी है और एक अंकल है, उनके पास से दवाई ले रहे हैं, तो इसे क्या कहेंगे? फार्मेसी। ओके, चलो अब यहाँ पे एक अंकल है और वो जो टिकट है बता रहे हैं और वहाँ पे ट्रेन है, तो इसे क्या कहेंगे? Railway station. ओके, चलो अब यहाँ पे देखो एक बच्चे हैं, वो जो बस की वेट कर रहे हैं, बस के लिए रुके हुए हैं, तो इसे क्या कहेंगे? Bus stop. Okay बेटा, चलो तो यह हमारा जो चैप्टर फाइव था नेबरहुड, ये हमारा आज यहाँ पे फिनिश होता है। बेटा ये सारी जो चीज़ें हैं वो किसी ना किसी के घर के आसपास होती ही होगी, राइट? किसी के घर के पास पार्क होता होगा, किसी के घर के पास police station, pharmacy, railway station या बेकरी, ये इसमें में से किसी ना किसी के घर के पास कुछ ना कुछ तो होता ही होगा। तो ये हमारे क्या कहलाते हैं बेटा? ये हमारे नेबरहुड कहलाते हैं। ओके बेटा, इसमें आपको कुछ भी क्वेरी हो तो आप मुझे पूछ सकते हो। और ये जो G.K का है इसको आपको इसी पेज नंबर 198 पे ही लिखना है, चेरी में इसके बुक में ही आपको लिखना है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।